आज हम बात करने वाले हैं दिल्ली हाई कोर्ट के एक ऐसे फैसले के बारे में जहां पर सवाल ये था कि क्या पति और पत्नी जब एक ही घर में रहते हों तो पत्नी अपने पति से मेंटेनेंस की डिमांड कर सकती है। आइए जानते हैं ये मामला क्या था। इस केस में दिल्ली हाई कोर्ट ने अपना अहम फैसला सुनाते हुए कहा कि एक पत्नी अपने पति से मेंटेनेंस पाने की हकदार होती है, चाहे वो एक ही घर में क्यों न रहते हों, और पत्नी की अंतरिम मेंटेनेंस की याचिका को उन्होंने स्वीकार कर दिया। कोर्ट ने इस केस में एक टिप्पणी की कि एक मैरिड वुमन के पास बहुत सारे कर्तव्य होते हैं, जिसकी वजह से अगर वो पढ़ी लिखी हो तब भी उसे नौकरी करने के लिए मजबूर नहीं किया जा सकता। जस्टिस मोनिका सरोहा ने कहा कि पत्नी इस केस में मेंटेनेंस पाने की हकदार है और उसे मेंटेनेंस कितना मिलेगा ये पति की सैलरी पर और दूसरी चीज़ों पर डिपेंड करता है। ये मामला तब उठा जब फैमिली कोर्ट ने एक महिला की अंतरिम मेंटेनेंस की याचिका को खारिज कर दिया था, जिसके खिलाफ उसने हाई कोर्ट में अपील की थी। इस मामले में पत्नी ने डीवी एक्ट के सेक्शन 12 के तहत शिकायत दर्ज की थी और आरोप लगाया था कि, कि उसके पति द्वारा उसे तंग किया जा रहा है और पत्नी ने एंट्रीम मेंटेनेंस की एप्लीकेशन दी। निचली कोर्ट में पति ने सभी आरोपों से इनकार कर दिया और कोर्ट ने पत्नी की याचिका को ये कहकर खारिज कर दिया कि पत्नी पढ़ी लिखी है, उसके पास बीएड की डिग्री है और वो खुद कमाकर अपनी देखभाल कर सकती है, जिससे नाराज होकर पत्नी ने इस आदेश के खिलाफ हाई कोर्ट में अपील दायर की थी। हाई कोर्ट ने कहा कि पत्नी एजुकेटेड है, उसके बावजूद ये नहीं माना जा सकता कि वो अपनी देखभाल कर सकती है। कोर्ट ने यह भी कहा कि कई घरों में अलग हो चुके पति पत्नी को एक पैसा भी नहीं मिलता और इस केस में ये भी नोट किया गया कि पति इस केस में ये भी प्रूफ नहीं कर पाया कि पत्नी ने कभी नौकरी भी की थी। इसलिए कोर्ट ने फैसला सुनाया कि पत्नी अपने पति से एंट्री मेंटेनेंस पाने की हकदार है और पत्नी की अपील को स्वीकार कर लिया। वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।